गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे लेसन फाइव के डी पार्ट के क्वेश्चन आंसर्स। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, state the two main categories of disease. दो मेन कैटेगरीज बतानी है डिसीज़ की। तो फर्स्ट क्या है, कम्युनिकेबल डिसीज़ हो गई हमारे पास, एंड सेकंड है नॉन कम्युनिकेबल डिसीज़। तो कम्युनिकेबल डिसीज़ क्या होगी, फर्स्ट में आपको पता है कम्युनिकेबल डिसीज़। कम्युनिकेबल डिसीज़ क्या होती हैं, ये जो डिसीज़ होती हैं आपको पता है स्प्रेड होती है एक पर्सन से दूसरे पर्सन से, ठीक है। जो एक पर्सन से अगर मान लो किसी को कोल्ड है, जुकाम है, एक को है तो दूसरे को भी हो जाएगा। और नॉन कम्युनिकेबल जो है डिसीज़ ये स्प्रेड नहीं होती एक पर्सन से दूसरे पर्सन में। जैसे मान लो एक पर्सन को पोलियो है तो दूसरे पर्सन को पोलियो नहीं होगा, ठीक है। Write two main, second question क्या है, write two main symptoms of disease beri beri. दो डिसीज़ लक्षण बताने हैं बेरी बेरी डिसीज़ के, ठीक है। तो एक्सट्रीम वीकनेस, ज़्यादा वीकनेस हो सकती है, कमजोरी हो सकती है, या paralysis of body parts. Paralysis of body parts का मतलब क्या होगा कि पैरालाइज हो जाएगा। पैरालाइज का मतलब क्या होगा कि हमारी बॉडी में कुछ हिस्सा है काम करना बंद करेगा। अगर मान लो किसी भी हमारे बॉडी पार्ट में पैरालाइज हो रहा है तो हमारा वो हिस्सा काम करना बंद कर जाएगा। जैसे मान लो अगर हमारे पैर पे है तो हमारा पैर काम नहीं करेगा, चल नहीं सकेंगे हम। हमारे टांग पे है तो टांग भी नहीं गौर कर सकेगी, मूव नहीं कर सकेगी। Name any two disease that spread through the bite of mosquito. Bite of mosquitoes की हमें दो डिसीजेस के नेम बताने हैं जो कि स्प्रेड हो रही है बाइट ऑफ मॉस्किटो, मतलब मच्छरों के काटने से हो रही है। तो आपको पता है मलेरिया हो सकता है, तो यहाँ पे मलेरिया लिखा हुआ है, देन डेंगू है, देन चिकनगुनिया है, ठीक है। ये डिसीजेस हो सकती है। A girl find A girl find it difficult to see in dim light, has a dry and scaly skin. Name the disease she might be suffering from. एक गर्ल है उसको मतलब डिफ़िकल्ट हो रहा है, मतलब डिम लाइट में वो देख नहीं सक रही और उसको स्किन जो है वो ड्राई हो रही है। तो हम ऐसी मतलब उसे डिसीज़ का नेम बताना है भी उसे क्या हो रहा है और ये कौन सी मतलब she might be suffering from, किससे सफ़र कर रही है। तो देखो she might be suffering from night blindness. Night blindness से सफ़र कर रही है। तो ये किससे, नाइट ब्लाइंडनेस एक डिसीज़ थी, वो किसकी वजह से होती है? अगर हमारे फूड में, हमारे खाने में विटामिन ए की डेफिशिएंसी हो, ठीक है। Why why should we not allow water to stagnate around homes, कि हम स्टैनिगेट, हम अपने आसपास पानी को खड़ा क्यों नहीं होने देते। स्टैनिगेट का मतलब है कि आसपास मतलब खड़ा होना, ठीक है। Water to stagnate around our homes, तो we should not allow water to stagnate around our homes because stagnate water is breeding place for mosquito. Stagnate water जो होता है, पानी अगर खड़ा हुआ है तो वो बढ़ावा देता है मच्छरों को, ठीक है। अगर मान लो स्टैनिगेट वाटर, मान लो कि एक जगह घर के आसपास है, घर के आसपास पानी पड़ा हुआ है, पानी में एक मच्छर आया, ठीक है, एक मच्छर को देखते फिर दूसरा आएगा, दूसरा तीसरा आएगा, तो क्या है, मच्छर पैदा हो रहे हैं ना, तो बिकॉज फिर ये यही आंसर देखो, बिकॉज से देखो, because standing at water is breeding place for mosquitoes which spread disease like malaria. देखो अब मच्छर आ जाएंगे, मच्छरों के काटने से क्या होता है, मलेरिया होता है ना, तो देखो which spread disease like malaria, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको इन्हीं क्वेश्चन आंसर्स को लर्न और राइट करना है।